नमस्कार मित्रों, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के सामुदायिक रेडियो हेलो हल्द्वानी में आपका बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारे स्टूडियो में आज एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो कि इस वक्त देश की हमारी सेवा में तैनात हैं, जो हम जिनको सैल्यूट करते हैं, जिनकी वजह से हमारी देश की सीमाएँ सुरक्षित हैं, जो प्रहरी की तरह वहाँ पर तने हुए हैं। गणेश धपोला इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, जो कि इस वक्त सिग्नल कोर में काम करते हैं और इस वक्त आसाम में उनकी तैनाती है। गणेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
बहुत बहुत धन्यवाद सुनीता जी। हेलो हल्द्वानी के सभी श्रोताओं को मैं गणेश धपोला की तरफ से नमस्कार, पैलाग।
आपको पहला कहने से ही कुछ हल्का सा आभास हुआ होगा कि हम लोग किस विषय पर बात करने वाले हैं। जिस व्यक्ति के व्यक्तित्व में ही अपनी भाषा, अपनी मिट्टी मर्ज होती है, तो उनका कहीं ना कहीं वो एक ऑरा उनका उस तरह का होता है। दोस्तों, तो आज हम कुमाऊनी भाषा पर ही बात करने वाले हैं, जो हमारी क्षेत्रीय भाषाएं होती हैं, भाषाओं के साथ में एक पूरी ज्ञान परंपरा जुड़ी होती है। तो भाषाएं आज किस तरह से खतरे में हैं, लोग जो कॉन्वेंट में पढ़ रहे हैं वो कैसे इंग्लिश की तरफ ज़्यादा बढ़ रहे हैं और अपनी क्षेत्रीय भाषाओं को हेय दृष्टि से देख रहे हैं, इन तमाम मसलों पर हम बात करेंगे। गणेश जी, क्या मानना है आपका भाषा को लेकर, क्या लगता है कुछ खतरा दिखाई दे रहा है?
जी, जहाँ तक मैं आज के परिवेश को देख पा रहा हूँ सुनीता जी, कहीं ना कहीं अगर मैं हल्द्वानी जब जैसे शहरों में आता हूँ जहाँ के नब्बे प्रतिशत लोग मेरे कुमाऊं से हैं, और मुझे यहाँ भी अपनी कुमाऊनी या गढ़वाली कहीं ना कहीं गायब लगती है, जबकि वो मूल रूप से सभी लोग उत्तराखंड से हैं, कुमाऊं से हैं या गढ़वाल से हैं, पहाड़ों से हैं, लेकिन उनकी बोली में वो मतलब उनको जब भी मैं कभी उनसे रूबरू होता हूँ तो मुझे लगता है कि वो लोग पहाड़ी बोलने में थोड़ा सा कतराते हैं। अमूमन मैंने देखा है, जब भी मैं छुट्टी आता हूँ, मैं हल्द्वानी में आता हूँ, तो एक छोटी सी आपको मिसाल बताता हूँ। मैं जब जीप टैक्सी लेके मैं पहाड़ की तरफ जाता हूँ तो मैं सीधे मेरा पहला बोल होता है, दाजू कहाँ जानी छो गाड़ी। तो यहाँ से मेरी पहाड़ी शुरू हो जाती है। जैसे ही मैं हल्द्वानी उत्तराखंड अपनी देवभूमि में जैसे कदम रखता हूँ, मेरी गाड़ी पहुँचती है, तो मैं मेरा पहले ही वहाँ से शुरू हो जाता है। इवन मैं गाड़ी में भी कहीं दिल्ली से भी कोई होता है तो मैं वहाँ से शुरू हो जाता हूँ। यहाँ से खैरना जाना होता है या कहीं आगे जाना होता है, कहीं होटल में मैं तो यही ये यही बोलता हूँ, मेरे शब्द होते हैं, दाजू एक चाह एक चाण प्लेट तो लगा दिया क्योंकि छो तो मैं बढ़ाई, तो वहाँ भी मुझे वो भी मुझे उत्तर प्रत्युत्तर मुझे हिंदी में ही मिलता है। तो देखो, भाषा हमारी संस्कृति है, जो हमारी पहचान भी है। ये सभी की पहचान होती है, हमारी क्या, हर हर एक की अपनी भाषा, अपनी उनकी पहचान, उनकी संस्कृति की पहचान है। और मैं जहाँ तक भविष्य की अतीत मतलब भविष्य को देखता हूँ, अगर मैं नहीं बोल रहा हूँ, उत्तराखंड के अभी जो हल्द्वानी में अगर मैं ले लेके चलूँ, जो अभी के युवा पीढ़ी जो है ये नहीं बोल पा रहे हैं, तो क्या इनकी नेक्स्ट जनरेशन इसको संभाल पाएगी, अपनी कुमाऊनी भाषा का अस्तित्व संभाल पाएगी? क्योंकि मेरे बच्चे ही खुद पहाड़ी नहीं बोल पा रहे हैं। तो अब आप ये सवाल पूछोगे कि अपने बच्चों के लिए तुम ऐसा क्या कर रहे हो? आपके बच्चे भी कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ते हैं।
हम्म।
जी हाँ, मेरे बच्चे भी कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ रहे हैं, लेकिन आ, मैं छुट्टियों में उनको गाँव ले जाता हूँ। इवन दो मैंने संडे टू संडे मैंने बच्चों को एक ये बोला है कि घर में सभी लोग पहाड़ी कुमाऊनी बोलेंगे हम लोग, जिससे कि मेरी बिटिया जो फिफ्थ क्लास पढ़ रही है अभी, वो थोड़ा बहुत पहाड़ी अभी बोलना शुरू कर दिया है, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है।
जी जी जी। बल्कि मुझे तो लगता है कि हम जो उच्चारण में जो मम्मी पापा जो करते हैं ना, उसको भी हमें ईजा बाबू करना चाहिए।
जी। देखो सुनीता जी, आ, मैं नई भाषाओं को सीखने से परहेज नहीं आ, कर रहा हूँ। मैं इसलिए ये परहेज नहीं कर रहा हूँ कि आपको इंग्लिश नहीं आनी चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
देखो ये बच्चों के आ, आ, उसकी डिमांड है, अभी इस परिवेश की डिमांड है। ये हमारे मतलब जो सिनेरियो अभी चल रहा है, प्रेजेंट सिनेरियो की ये एक डिमांड है। उनको अगर आगे प्लेटफॉर्म पे जाना है, अगर अभी जो वर्ल्ड प्लेटफॉर्म है वहाँ पे अगर खरा उतरना है तो उनको इंग्लिश ही नहीं बाकी लैंग्वेजेस भी उनको आनी चाहिए। This is good. लेकिन अगर हम अपनी जब संस्कृति की बात करें वो वो भी हमको ज़रूर आनी चाहिए। अगर कोई कनाडा में अगर लोग रह रहे हैं पंजाबी लोग, तो वहाँ पे भी वो they are good in English but they are very मतलब कॉन्फिडेंट एंड वेरी कन्वीनियंट मतलब इन दियर मदर टंग, है कि नहीं?
बिल्कुल।
एक बहुत बड़ा धड़ा है जो कुमाऊनी को कुमाऊं कुमाऊनी गढ़वाली को आगे ले जाने के लिए अग्रसर है, लगातार कार्य कर रहे हैं।
बिल्कुल।
लेकिन अभिभावकों को, को भी ये ज़रूरी है कि वो अपने अम्मा बाबू के साथ जो है अपने नाती नातनियों को इंटरेक्शन कराए और सीखे उनसे और ये भाषा को आगे ले जाए।
हम्म। तो आप अपने अपने स्तर पे आपने कहा कि आप एक दिन घर में कुमाऊनी बोलते हैं, बच्चे आपके सीख रहे हैं और माँ आपकी जो है उस दौर में टीचर थी जब बहुत चुनिंदा महिलाएँ अध्यापिका हुआ करती थी।
जी जी।
आ, किस तरह का माहौल है घर में? माँ अभी कहाँ रहती हैं? गांव में?
देखो माँ को तो अभी वही गांव का ही प्रवेश, वही भोले वाले लोग वही पसंद है।
जी।
और
हल्द्वानी आने वाले लोग तो खैर बोल ही रहे हैं हिंदी, लेकिन मैंने देखा कि पहाड़ों में भी अब हिंदी का चलन ज़्यादा बढ़ा है।
हम्म।
पहाड़ में, गांव में जो हमारे वक्त में होता था कि हम बिल्कुल ठेठ पहाड़ी में बुला छे, लेकिन आज के बच्चे हिंदी बोल रहे हैं, पहाड़ी एकदम गांव से भी लुप्त हो रही है।
हम्म। हाँ, अगर हम हम लोग वहाँ देखनो जब वहाँ जो बुजुर्ग छन वो तो पहाड़ी बोलाने बोलाने तसके दिक्कत ना, लेकिन जो नई जनरेशन छन आयल, नई ननतिन छन, वो हिंदी में आपस में बोलना है।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल।
तो उन्होंने कल यह लागो कि कति न कतिपट्टि हीन भावना महसूस हो कि यार मैं पहाड़ी बुलाड़ी, मैं आपको कुमाऊनी बुलाड़ी।
हम्म हम्म हम्म
तो ये चीज़ से हमने का अब हम सपन का एक जागरूकता पैदा करना है। हमारा जो जो ठुल लोग छन, जो हमारा प्रतिष्ठित लोग छन, वो ये चीज़ें न कब्बले भाषण हमा होना होनी तो वहाँ भाषण के लिए वो हिंदी में नहीं बोलानी या फिर इंग्लिश में बोलानी।
हम्म हम्म हम्म।
इंग्लिश तो आज न जब बोली ही हमारे generation से very soon they will very comfortable in English speaking, but क्या वो हमारी मदर टंग को पकड़ पाएंगे? ये एक बड़ा प्रश्न चिन्ह है जिन पे मैं, मैं हमेशा सोचता हूँ। मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगा, जो शब्दावली हमारे कुमाऊनी में आपको देखने को मिलेगी, जैसे मैं बताता हूँ दिगो लैल, ये शब्दावली एक इतना मधुर शब्द है और इसमें एक भावनात्मक लगाव है, दिगो लैल। और एक और है शिपोरम। तो इस ऐसे शब्द, शब्दों के आपको शब्दार्थ जो है सिनोनिम्स कहीं और मिल नहीं सकते हैं।
कहीं नहीं मिलेंगे, बिल्कुल।
वो मेरे बच्चे शिफोरम बोलने में इस वो क्या बोलेंगे, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, वो फीलिंग्स नहीं आएंगी।
हम्म, वो फीलिंग, वो फीलिंग ही नहीं आएगी उनको। हम्म, हम्म, हम्म,
दिगो लैल, आहा, मतलब एक, अ, हम, अ, कोई चीज़ आपको पता ही है, आप तो जड़ों से उनका आपका जुड़ाव है।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो, अ, मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं हमारे जो अपनत्व की, की भाषा है, जो मिठास, जो हमारे मीठ बुलाण छो, पहाड़ो ठंडो पानी सुनी कैसी मीठी बाणी, पहाड़ को ठंडो पानी सुनी कैसी मीठी बाणी, जाने झनी लागेनी होए होए, जाने झनी लागेनी।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है।
तो कहने का मतलब ये है, यहाँ की मिठा जो पहले ज़माने में एक फेरी वाले ऊँची ना हमारे आसपास में, तो हमारे आम लोग हमारे इज लोग ये कौन या कदू दूर भी होण छे तो बोझ बोझ के भेर बैठ जा, थोड़ी देर पानी पी ले, खाना खा छे नहीं तो ये जो अपनत्व और ये जो मतलब एक भावनात्मक इनमें शिपो रम वाली भावना है ना, वो हमारे संस्कृति के साथ साथ हमारी बोली में है, इनबिल्ट थी।
हम्म, हम्म, हम्म। वो जीन में इनबिल्ट थी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आ, तो वो एक सम्मान था, एक आदर हम करते थे सभी का, वो मेरा मेरा वाला भाव नहीं था।
हाँ।
आज मैं वाली भावना आपने कहा कि ज़्यादा बलवती हो गई है।
हाँ।
मैं, मेरा घर हो, हल्द्वानी में मेरा प्लॉट हो, मेरे बच्चे कन्वेंट में जाएं, मेरे बच्चे आगे बढ़ें, वो हम वाली भावना भाषा के साथ जुड़ी हुई थी।
जी। हाँ। जी। तो मैं अपने हल्द्वानी में भी मैं
तो आपका कहना है कि जब, जब बड़े लोग इसकी शुरुआत करेंगे तो आपका कहना है कि वहाँ से एक मिसाल बनेंगे,
आ, बड़े लोग लोगों के साथ साथ हाँ।
जो अच्छे पदों पर जो पहुँच चुके हैं एटलीस्ट वो इसकी शुरुआत करें।
जी जी जी, साथ में वो भी, और जो हमारे अभिभावक जो हैं, जो मेरी जनरेशन के हैं, आफ्टर एटी, एटी के बाद के हैं, जो अभी मुश्किल चालीस के आसपास पहुंचने वाले हैं, वो तो कम से कम पहाड़ी जानते हैं।
बिल्कुल।
वो अपनी आगे की जो जनरेशन को ज़रूर ये आगे लेके जाएं, नहीं तो आगे वाली जनरेशन कहीं ना कहीं हमको कोसेगी कि आप उस टाइम की कड़ी थे, हमारी जनरेशन वो कड़ी है जब हम अगर इसको मिटा भी सकते हैं, इसको आगे लेके भी जा, जा भी सकते हैं।
हम्म।
क्योंकि अगर मैं अपने बच्चों को नहीं सिखाऊंगा तो शायद मेरे बच्चे अपने बच्चों को क्या सिखाएंगे। और
तो मुझे लगता है गणेश जी काफ़ी अच्छी बातें आपने बताई और बहुत ही सुंदर एक मैसेज दिया है। चलते चलते हल्द्वानी के तमाम उन लोगों को जो पहाड़ के यहाँ पे प्रवासी बस गए हैं, और क्या उनको एक कड़क मैसेज आप देना चाहेंगे?
उनको यही बोलना चाहूँगा, आप कहीं भी रहो लेकिन दिल में हमेशा रख, ये रहो, ये ये रहे। यो पहाड़ बसनी मेरो पराणा, यो छु मेरी जन्म भूमि माना। यो पहाड़ बसनी मेरो पराणा, यो छु मेरी जन्म भूमि माना।
बासनी मेरो पराणा यो छे मेरी जन्म भूमि माना। क्या बात है, बिल्कुल ये भावनाएँ, ये संगीत जब तक गूंजेंगे हमारे दिलों में।
तो दाजू दगड़ियो यस जाते जाते यह कौन चाहन हिमले बहुत दिन ले जोन, लेकिन यो हमार भाषा न, न जान चाहें, यह भाषा हमारे हेल जनरेशन में ज़रूर ट्रांसफ़र या स्थानांतरण हेल का होना चाहिए, जो कि हमार संस्कृति बची रहो और शिपो राम दिगो लाल जस शब्द न कहीं हमारे हेल जनरेशन समझते रहो, सुनते रहो।
जी।
जय देवभूमि, जय उत्तराखंड।
क्या बात है।
धन्यवाद सुनीता जी।
तो धपोला जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो दोस्तों आप भी इस कार्यक्रम में अंत तक हमारे साथ बने रहे, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको ये कार्यक्रम पसंद आया हो तो अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। हमारा मेल एड्रेस है hello Haldwani ninety one point two at Gmail dot com. दोस्तों हमारा फेसबुक पेज भी है, हेलो हल्द्वानी यूट्यूब चैनल भी है और आप किसी भी हमारे प्लेटफॉर्म पर अपना फीडबैक हमें दे सकते हैं। इसी के साथ अपने रेडियो मित्र सुनीता भास्कर को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।